हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? goodmorning bengal चैनल पर आप सभी का स्वागत है दोस्तों। तो चलिए एक नए वीडियो में आपके साथ एक नए मुद्दे पे बात करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो सबके लिए नहीं है, जिसके पास खास करके EPSON Printer है और उन लोगों का एक प्रॉब्लम हमेशा से फेस करते होंगे। वो प्रॉब्लम है दोस्तों, जब आप कलर प्रिंट करते हो तो कलर प्रिंट में कभी-कभी ग्रीन इफेक्ट आ जाती है। जैसे कि इस तरह आपको एक फ़ोटो में दिखाती हूँ, इस तरह एक फ़ोटो प्रिंट करोगे और इस फोटो में आ, ये तो फोटो बहुत अच्छा प्रिंट होगा, लेकिन ग्रीन इफेक्ट आ जाती है। तो दोस्तों ये जो कलर प्रिंटर में ग्रीन इफेक्ट आती है या पासपोर्ट साइज फोटो में ग्रीन इफेक्ट की वजह से फ़ोटो बिल्कुल ख़राब हो जाती है, ये एक प्रॉब्लम है। तो पूरी यूट्यूब के अंदर इस तरह का प्रॉब्लम का समाधान आपको नहीं मिलेगी। तो अगर आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए इस वीडियो में आए हो तो आप सटीक वीडियो में आए हो। तो दोस्तों वीडियो को पूरी तरह देखें, एंड तक देखें और बिना स्किप किए देखें। कभी-कभी होता है क्या, आ, कुछ लोग स्किप कर देते हैं और उन सबको अच्छी तरह मालूम नहीं होता और उनका प्रिंटर भी ठीक नहीं होता दोस्तों। तो इस वीडियो को अच्छी तरह देखें और इस प्रॉब्लम को कैसे मैं ठीक करा आगे वीडियो में बताऊंगा। तो इस वीडियो को पूरी तरह देखना और कैसे ग्रीन इफेक्ट वाली आ, जो लाइन दिख रहा है या इस तरह का लाइन भी बॉर्डर भी आ जाती है या ग्रीन इफेक्ट आ जाती है, इससे कैसे निजात पाया जाए या कैसे इसको ठीक करें, तो वीडियो में पूरी तरह देखना और वीडियो को एंड तक देखना, तभी आपको सारी चीज़ मालूम होगी। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं।
तो दोस्तों देख सकते हो ये मेरा EPSON Printer है, एल वन थर्टी मॉडल है। तो प्रिंटर को पहले आपको यहाँ से पावर बटन ऑन करना होगा, तो आप भी पावर बटन ऑन कर लीजिए और ध्यान रखिए प्रिंटर हमेशा से कंप्यूटर में कनेक्ट रहे। तो मेरा प्रिंटर अभी कंप्यूटर से मेरा कनेक्ट है और प्रिंटर को मैंने ऑन कर लिया। तो चलिए आगे बताते हैं। देख सकते हो मेरे कंप्यूटर से मेरा प्रिंटर कनेक्ट है। तो कंप्यूटर पे आके आपको स्टार्ट बटन पे राइट साइड पे आना होगा और डिवाइस प्रिंटर पर क्लिक करना होगा। आपके अगर विंडोज़ सेवन हो तो इस तरह से ओपन होगा, विंडोज़ टेन भी हो तो इस तरह से ओपन होगा। तो आप प्रिंटर प्रो, प्रिंटिंग प्रॉपर्टीज़ पर पहले क्लिक करें। यहाँ से आपका आ, शायद मैंने दूसरा कर लिया। तो प्रिंटिंग प्रॉपर्टीज़ ध्यान रखिए, आपको प्रिंटिंग प्रॉपर्टीज़ पर ही क्लिक करना होगा। यहाँ से आपको राइट साइज पे क्लिक करना होगा। तो थर्ड वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होगा। देख सकती हो इस तरह का ऑप्शन आपका भी ओपन हो जाएगा। यहाँ से आपका हेड क्लीन करना होगा। तो हेड क्लीन करने से आपका शायद ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। आप तो पहले आपका प्रिंटर पे सेटअप पे जाके हेड क्लीन कर लेना। ध्यान रखिए आपका प्रिंटर कंप्यूटर से कनेक्ट होना चाहिए, तभी ये काम हो, होगा। तो आप देख सकते हो मेरा प्रिंटिंग की आ, हेड क्लीन हो रहा है, यहाँ पर शो भी हो रहा है हेड क्लीनिंग। तो करीब दो तीन मिनट का काम है ये। तो आप अपना प्रिंटर का हेड क्लीन कर लीजिए। ध्यान रखें इस वक्त आ, अपनी कंप्यूटर में कोई नेट कनेक्शन ऑन ना रहे। जब भी आप प्रिंटर में कोई प्रिंट करते हो या प्रिंटर में कोई भी काम करते हो तो नेट व डेटा कनेक्शन को ऑफ कर दीजिए पहले, उसके बाद ही हेड क्लीन करना। क्योंकि दोस्तों डेटा कनेक्शन ऑन रहते हो तो वो सॉफ्टवेयर वगैरह है जो ऑटोमेटिक खुद ब खुद अपडेट हो जाता है, तो बहुत प्रॉब्लम हो जाती है इसके लिए आपको। तो आपकी प्रिंटर में जो हेड क्लीनिंग का ऑप्शन है, विंडोज़ टेन होगा तो अलग से ओपन होगा, तो मेरा विंडोज़ सेवन है इसलिए इस तरह का ओपन होगा। और आप देख सकती हो मेरे हेड क्लीन हो चुका है। अभी मैंने फिनिश ना किया हो तो एक प्रिंट टेस्ट करती हूँ। तो चलिए एक प्रिंट टेस्ट कर लेती हूँ। यहाँ से राइट साइड की ऑप्शन पर क्लिक करें और यहाँ से प्रिंट करें। तो मैंने मेरा इस तरह प्रॉब्लम आ जाती है तो ये दिखा रहा है स्क्रीनशॉट। तो एक प्रिंट करके आप देख लीजिएगा, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो उससे पहले एक और बात कह देते हूँ, तो अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों इस तरह का वीडियो आपके आ, मेरे इस चैनल पे मिलेगा। और वीडियो को लाइक भी कर दीजिए तो बहुत ही अच्छा होगा, क्योंकि दोस्तों आ, आपका एक लाइक मुझे और भी मोटिवेट करता है इस तरह का वीडियो आपके लिए बनाने के लिए। तो प्रिंटर, मोबाइल या कंप्यूटर या लैपटॉप, इस तरह का वीडियो मैं बनाती हूँ, इस तरह का प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने की। तो हमेशा से टेक रिलेटेड ठीक चीज़ ही इस चैनल पर आपको मिलेगा। तो जो जो इस चैनल को प्लीज़ अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए या कोई नए बंदे जो मेरे इस वीडियो को पहले देख रहे हो तो प्लीज़ प्लीज़ मैं कह देती हूँ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मेरे सब्सक्राइब की बहुत ही ज़रूरत है दोस्तों। मैं मेरा एक नया चैनल है तो सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों। इसके बाद इसको ओके कर दीजिए। तो चलिए हेड क्लीन कर लिया मैंने, और इसके बाद मैं आप यहाँ से ओके कर दीजिए।
तो आप, आपका एक बार अगर आ, कोई हेड क्लीन करने से ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता तो दोस्तों प्लीज़ कई बार करें हेड क्लीन। हेड क्लीन करना आ, बहुत ही अच्छी चीज़ है। सभी तरह का प्रिंटर में ये हेड क्लीन करना चाहिए। तो दोस्तों मैंने देख सकते हो ओपन कर लिया और हेड क्लीन मैंने कर लिया दोस्तों।
तो दोस्तों वीडियो को आपको ज़रा सा भी अच्छा लगा तो वीडियो को आप प्लीज़ एक लाइक करें, शेयर करें और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो दोस्तों ऐसा वीडियो आपके लिए लाता रहता हो तो आगे भी मेरे वीडियो को देखें और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस करें। तो दोस्तों आज के लिए वीडियो इतना ही, सब खुश रहे, बढ़िया रहे, थैंक यू.